हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों को वीडियो दिखाऊंगी कि Ertugrul Cast अपने फैन से किस तरह से मिलते हैं, ताकि आप लोग इमेजिन कर सकें कि जब ये लोग PAKISTAN आएंगे तो इनका अपने fans को लेकर बिहेवियर किस तरह का होगा। आप इनकी सोशल मीडिया पे इनके fans के साथ जितनी भी वीडियोस देखेंगे, इनका बिहेवियर हमेशा इनके fans के साथ बहुत नाइस ही होगा। तो इनके fans जब कभी भी चाहें इनके साथ पिक्चर्स खिंचवाना चाह रहे हों या कोई इंटरव्यू लेना चाह रहे हों, तो ये हमेशा उनको अच्छा रिस्पॉन्स ही करते हैं। चाहे ये लोग फैमिली के साथ आउटिंग पे जा रहे हों या किसी डिनर पे जा रहे हों, आप कभी भी इनके बारे में कोई भी नेगेटिव न्यूज़ नहीं सुनेंगे। बहुत से सेलिब्रिटीज़ के साथ ऐसा होता है कि उनके fans उनसे इतने एक्साइटेड होकर मिलते हैं कि वो उनके साथ पिक्चर्स खिंचवाने के लिए बाज़ औक़ात उनका हाथ खींच देते हैं, बाज़ औक़ात उनके कपड़े खींचे जाते हैं। और तुर्की के सेलिब्रिटीज़ के साथ भी कई मर्तबा ऐसा होता है, लेकिन इन लोगों की खासियत ये है कि ये कभी भी अपने fans को नेगेटिव रिस्पॉन्स देकर या उन्हें इग्नोर करके वहाँ से नहीं चले जाते, बल्कि इस सिचुएशन में भी आप हमेशा इनके चेहरे पे स्माइल ही देखेंगे। और कई मर्तबा इनके सिक्योरिटी गार्ड्स भी इनके साथ नहीं होते, लेकिन फिर भी वो अपने fans के साथ मिलने और उनके साथ पिक्चर्स खिंचवाने से घबराते नहीं हैं। अब आप इस वीडियो में देखें, बुराक के फ़ैन ने उनका पूरा रास्ता ब्लॉक किया हुआ है और उनका ड्राइवर भी बिल्कुल स्ट्रेस में नहीं आया, बल्कि ये लोग इंजॉय भी कर रहे हैं और अपने fans की पिक्चर्स भी ले रहे हैं। तुर्की की सेलिब्रिटीज़ में अक्सर आप लोग ये बात नोट करेंगे कि वो लोग अक्सर ही अपने fans की पिक्चर्स ले रहे होते हैं, वो भी अपने पर्सनल मोबाइल से। मैं पहले भी अपनी वीडियोस में आपको ये चीज़ दिखा चुकी हूँ कि ये लोग अपने मोबाइल से अपने fans की वीडियोस बना रहे होते हैं और ये क्वालिटी सिर्फ तुर्की के एक्टर्स में ही पाई जाती है। और यहाँ पे आप देखें कि इनके जो fans हैं वो इनको अपना मोबाइल दे रहे हैं कि आप अपने हाथ से हमारी पिक्चर्स खींचें अपने साथ। और यहाँ पर ये यही बता रहे हैं कि अपने fans का इतना ज़्यादा प्यार देखकर हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है और हमें हमारी मेहनत का रिवॉर्ड इनके प्यार की सूरत में मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे एक सजेशन चाहती हूँ। बहुत से लोग कमेंट्स में मुझे कहते हैं कि आप कनाडा में रहती हैं तो आप वहाँ की वीडियोस भी बनाएं और अपना लाइफस्टाइल भी शेयर करें। तो मैं आप लोगों से ये जानना चाहती हूँ, क्या मैं इस चीज़ के लिए नया चैनल बनाऊँ या फिर वो वीडियोस मैं इसी चैनल पे अपलोड करूँ? तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि मैं सब कमेंट्स रीड करती हूँ, मैं सबके रिप्लाई तो नहीं कर सकती, लेकिन मैं सबके कमेंट्स पढ़ती भी हूँ और मुझे हमेशा ही उनका इंतज़ार भी होता है। तो I hope आप लोगों ने मेरी आज की वीडियो भी इंजॉय की होगी। So thanks for watching.
Hadi çek. Ha, çek. Oh helal olsun. Ha. Ha. Hadi bakalım.